प्रमास डालेंग आपके 41st बर्स डे हैं और हम दौा करते हैं कि आप इसी तरह कामयाबी की सीड़ियां चड़ते रहें हमें इसी तरह इंटरेंड करते रहें और हमेशां इसी तरह डाउन तू अर्थ और अडॉरेबल रहना वस मेरी ये रिक्वेस्ट है हेलो गास, हाव यू, मेरा नाम हम आफ आफ़ावथ, पर्श आफ लाइक तर था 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 यू आफ वीडिया, मैं इंडियन सिनेमा इसले गह रहा हूं कि बाहु बली के बाद से जो फेम और स्टारडम मिला है प्रबास को मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई एक्टर है इस डे एन एज में जो इतनी ज्यादा मुभबते समेट रहे, काम्याबी समेट रहे और उसके नाम से अब फिल्म में बिकती हैं साहू लास्ट मुवी रिलीज होई थी, मेगा बजट मुवी थी, मिला जोला रिस्पॉंस आया था, कुछ को पसंद आई, कुछ को नहीं पसंद आई, लेकिन उसके स्टार्डप में कोई कमी नहीं आई है कंटीनियूसली उसकी शूटिंग चल रही थी, हैदराबाद में, इटली में, जोर्जिया में लेकिन कोवीड-19 की वज़ा से, जो उसके लास्ट चेडियूल से वो रुग गयते हैं, अभी ऑक्टोबर में दुबारा स्टार्ट किया है 200 करोड का मिनीमम बजट है, मेरा ख्याल है भी बजट थोड़ा इंक्रीज हो गया होगा क्योंकि शूटिंग डिलेज हुई है और चो नुकसान हुए कोवीड की वज़ा से अब फाइनल फिगर तो बात ने पता लगेगी, लेकिन फिल्म का मोशन पोस्टर रिलीज किया है साथ में परबास डार्लिंक है, पूजा हैगड़, वन अफ दे मोस्ट ब्यूटिफुल एंड टालेंट एक्ट्रिस फ्रम तिलिगू सेनेमा इसवाल परबास मोशन पोस्टर, बहुत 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 लीजियुए और वीजियूटिफट्स यूज किये है शुरू में जा हाथ कुलता है उस पर ग्रास समी है फिर उसके बाद वो ट्रेंड का पूरा कैमरा मुव्मेंट बहुत स्मूध था और फिर कैरेक्टर्स भी रिवील किये हैं जोडियां अब यह नहीं पता कि वो कैरेक्टर्स कौन प्ले कर रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि करेक्टर्स होंगे इस फिल्म में मोशन पोस्टर है तो सीजिया वीजियल एफेक्ट सी होते हैं यूजिली लेकिन जब प्रबास डार्लिंग और पूजा हेकड़े को शो करते हैं तो यह मोमन बनता है और उसके बाद जो पॉत धीमा सा ब्यूटिफुल सूधिंग म्यूज पॉटीवर्न यूर्स ओल बाद ही स्टिल लुक्स लाइक अर्ली धर्लीज और लेट 20 तो यह अनिस्ट और दोनों की केमेस्ट्री बहुत अच्छी जच रही है अकूर्डिंग तो दे मोशन पोस्टर मुजे अच्छा लग रहा है फाइव डिफरेंट लेंग्विजिस में यह रिलीज होगी मुझे से लग रहा है कि 1970 और 80 के दर्म्यान की यह स्टोरी है फॉरन लोकेशन पर शूट होड़ी तो इसका मतलब यह है कि यह इंडिया में स्टोरी नहीं आई यह इंडिया से बाहर की स्टोरी है और एक हिस्ट्री क्रियेट कर सकती है जिस तरीके से इसक इंडिया गुट इंट्रस्टेंग आम वेरी मुच इंडिया में रिलीज हो रही है यह फिल्म शूट हो रही है तिलग जुबान और हिंदी जुबान दोनों में साहु जब रिलीज हुई थी ना तो प्रभास का जो एक्सें था हिंडी में थोड़ा सा मैच नहीं कर पा रहा इसके वाइज से थोड़ा सा awkward feel हो रहा था अब देखते हैं उन्होंने अपनी हिंदी इंप्रूफ की है के नहीं या उनके डालोग कोई और बोलेगा यह तो जब फिल्म रिलीज होगी तो पता लगेगा यह उससे पहले ही पता लग जाएगा बाट yes I'm quite excited to watch this film और इसका जो कि झालो जो झालोग कर बगद है